इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और इसका उप्योग मूह, गले, योनी और शरीर के अन्य हिस्सों में नाखूनों और पैर के नाखूनों सहित संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उप्योग जारी रखें, भले ही आपके लक्षन कुछ दिनों के बाद गायब हो जाएं। यदि आप उप्चार को बहुत जल्दी रोक देते हैं, तो संक्रमन वापस आ सकता है और यदि आप खुराक लेना भूल जाते हैं, तो आप संक्रमन के अपने जोखिम को सकते हैं, जो आगे के उप्चार के लिए प्रतिरोधी हैं। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या संक्रमन ठीक नहीं होता है यदि यह खराब हो जाता है। इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में मतली, सामानि सर्दी, खांसी, धुंदली दृष्टी और मासिक धर् रोकने या कम करने के तरीकों के बारे में पूछ सकते हैं। यदि आपको अलजी की प्रतिक्रिया के संकेत हैं, जैसे गंभीर तवचा लाल चिकते, जुन-जुनी, सांस लेने में कठिनाई, आपके चेहरे, होंट, जीब या गले में सूजन हैं, तो अपातकालीन चिकित्स सहायता प्राप्त करें। यदि आप गर्भवती हैं या गर्भवती हो सकती हैं, तो इसे तब तक न ले जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको ऐसा करने के लिए न कहा हो। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक से बात करें यदि आपको कभी दिल की विफलता, कम कि आपका उपचार एक महीने से अधिक का है, तो आपका डॉक्टर आपके रक्त का परीक्षन करके आपके लिवकी जांच कर सकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।